विडियो को आप लोग एकदम प्रोफेशनल लेबल की गेमिंग विडियो एडिट कर सकते हो एंड एक और चाहता हूं नहीं हम डाइनमो है ना मॉटल है और नहीं टोटल गेमिंग है तो हमारी विडियो लोग क्यों देखेंगे तो गैस उन्हें कुछ अलग हमें देना तो आज इस विडियो में मैं इन ही सब फेक्टर्स पर बात करूँगा एंड आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ आपको करना चाहिए अपने विडियो में तो विडियो को आप लोग एकदम लाज तक जरूर देखना एंड फटा-फटा-फटा मैं विडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो आज की जो हमारी फीचर चैनल है वो एनिमे गेमिंग है तो आप उनके चैनल को जाकर चेकाउट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रहा है तो लेट्स बगिन इस विडियो तो देखो सबसे पहली चीज़ आपको जो ध्यान में रखनी है वो क्या हमसे पार्ट ऐसे है जहां पे एक्दम बोरिंग हो रहा है कुछ भी वहां पे हेनी तो वो पाल्ट आपको वहां पे ट्रिम तरना है धीक है यहाँ पया पको हटाराना होगा क्यूंकि वो सब पार्ट आप एडज करो गए वीडियो को लबबा करोगे तो कोई भी मतलब नही आने वाला आप कुछ हो नहीं तो आपके वो पार्ट कोई भी देखेगा नहीं ठीक है तो सबसे पहले ये पार्ट आप जरूर याद रखना कि हमें अपने जो वीडियो रिकॉर्डिंग है उसमें से जो बोरिंग पार्ट से ना उसको हमें ट्रिम करना है तो सबसे पहली मैं बतारा हों क्या करना होगा इफेक्ट में जाना एट्डर और अपने ओप्लाई करोग और तो आपको देखने को मिलेगा एक दम मस्सा एट ऑने gameplay पे देखने को मिलेगा एकदम smooth इसकी setting में आप जाके थोड़ा सा ज़्यादा या कम कर सकतो अपने according देख लेना ति कितना आपको चाहिए and ये apply कर दोगे तो ये automatically आपके जो gameplay है ना उसके उपर अच्छे से ये fit हो जाएगा अच्छा देखने में लगेगा तो ये चीज़ भी आप जाके उदर apply कर लेना and देखना आपको बहुत ही अच्छी result देखने को मिलेगा and guys ये सारे चीज़ होने के बाद आपने color grading भी कर लिया and अच्छे से आपने एकदम boring part को भी cover कर लिया एकदम हटा दिया उसे and अब चाहिए आपको एकदम अच्छा सा memes use करने की चीज़े and मैंने memes को उफ़पर वीडियो दो थीन बना रहा है तो आप जाएको वहाँ से meme डाउनलोड कर सकते हो लेकिन हाँ ये बहुत ही जादा important role play करता है आपके videos में क्योंकि आज कल कोई भी मतलब इतना free internet हो चुका है कि लोग यहाँ पर थोड़ी दे टिकती ही नहीं है एकदम next video ready रहता हुनके लिए तो आपको कुछ ऐसा करना होगा एकदम मतलब एकदम ऐसे comedies part पर आपको memes add करने पड़ेंगे रहा कि लोगों को interest उसमें बना रहे लोग देखते रहे तो यह चीज आपको यहाँ पर practice से होगे ऐसा नहीं है कि आप एक video देखके आप यह चीज अपलाई करने लोग होगे तो आपकी चीज़े सही होने लगेगी नहीं आपको यह practice चाहिए अच्छे-चे memes add करो और अच्छे-चे जगह पर आपको पता होना चाहिए आपका थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर अच्छे से work करना चाहिए कि कौन से जगह पर कौन से memes हम add कर सकते हैं लेकिन हाँ अफालतू के ज़्यादा memes add करोगे तो वो भी आपके लिए बहुत हानिकारक होगा तो यह चीज आप नहीं करना लेकिन हाँ try करना कि memes अच्छे add करें अच्छे जगह पर अच्छे जगह पर आड करें तो गई सभी चीजों को अच्छे से करने के बाद अब आती है हमारी perfect voiceover की बारी एंड मैंने बहुत सारे चोटे चोटे चैनल देखें है एंड उनके वीडियोस में कुछ भी नहीं होता ज़स सिंप्ली वो रिकॉर्ड करके अपलोड कर दिया रहते है नो voiceover एंड कुछ भी वहाँ पर image मसाला नहीं होता है देखने को तो आप लोग को ये गलती नहीं करनी है एंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि प्लीज ट्राइ करो आप voiceover करने का क्योंकि आज आप अपलोड करो voiceover करके बहुत सारी गलतिया होंगी डेफिनेटली लेकिन दो चार दस वीडियो के बाद आप बहुत सही से करने लगोगे ठीक है तो ये चीज ट्राइ करो इससे क्या होगा कि audience की retention भी आपकी बननी रहेगी वीडियो में और लोग देखेंगे भी और मजा आएगा उनको देखने में voiceover अगर आप परफेक्ट करते हो तो तो ये चीज आप दियान देना काइनवास्टर से भी आप voiceover कर सकते हो और वोईसओवर के लिए मैंने एक दो वीडियो बना भी रखा है तो आप जाएक उससे भी देख सकते हो कि कैसे आप लोग एकदम अच्छी क्वालिटी में voiceover कर सकते हो तो ये चीज आप कर लोगे तो और भी जादी आपकी वीडियो वेतर हो जाएगी तो यहाँ पर हमारा एकदम अच्छे से gaming videos edit हो चुकी है लेकिन एक और चीज की यहाँ पर कमी है जो है हमारा background music आपको हलका सा एकदम थोड़ा सा देना है एंड मेरी एक वीडियो भी है बहुत अच्छे कासे वीज भी आया है उस पर ट्राइ कर सकते हो उसमें से background music आप देख सकते हो लेकिन हाँ एकदम जरह सा आपको background music देना है funny sounds वगरा भी जो होते है न वो भी आपको बीच बीच में add करनी है इससे क्या होगा कि थोड़ा सा और ज्यादा आपका वीडियो जो है प्रोफेशनल बन सकता है और भी ज्यादा लोगों का interest उसमें आ सकता है तो यह सब चीजे आप यहाँ पर apply करोगे and last में जो होता है thumbnail and titles तो guys इस पे आपको और भी ज्यादा work देना होगा क्योंकि आपका यही जो चीजे है न जो लोगों को अपके वीडियो को उपर click करवाएंगे फिर आपके content को देखेंगे ठीक है तो सबसे ज्यादा महनत आपको जो चीज़ पर करनी होगे वो thumbnail पर करनी तो यह सब चीजे आप ध्यान देना अपने वीडियो एडिट करते टाइम और आज से जाके ट्राइब करो एंड आपको देखोगे की एक नहीं दो दिन बाद नहीं एक हपते में आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेगा तो यह सब चीजे जाके ट्राइब करना अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना तो गैस आज के वीडियो में बस इत्ता है मिलते अब से नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टाड़ा वाई बाई एंड टेक केर